Welcome friends, welcome once again to the channel. आज एक और खास चीज लेके आया हूं आप सभी के लिए। कोई रेसिपी नहीं बनाएंगे आज। सर्दियों के दिन चल रहे हैं, टेम्परेचर पाँच डिग्री से कम हो चुका है नॉर्थ इंडिया में, और अभी मन करता है चुस्की लेने का चाय की। और कई पसंदीदा लोग इसको कॉफ़ी लेके भी मजा उठाते हैं सर्दियों में। कॉफ़ी और चाय चलती रहती है और शरीर को गर्माहट देती रहती है, लेकिन हम इंडियंस में थोड़ा एडवेंचर कम है एक्सप्लोर करने का, और उसी एक्सप्लोरेशन को लेके ये वीडियो लेके आया हूं आप सबके सामने, जिससे आप ये समझ जाएंगे कि चाय और कॉफी में अंतर क्या है। अंतर तो है कि वो पत्ती से बनती है और कॉफी जो है वो कॉफी बीन या सीड से बनती है, लेकिन बाजार में मिलने वाली कॉफी, स्पेशली दो फेमस ब्रांड्स जो इंडिया में चलते हैं, एक है ब्रू और एक है nescafe. क्या आपने कभी सोचा ब्रू और nescafe में अंतर क्या है? तो यही अंतर बताने वाला हूं। और आज के बाद आपकी जो सोच है कॉफी खरीदने के प्रति वो बदलने वाली है। तो स्टे ट्यून्ड, कीप वॉचिंग। ये देखिए, फटाफट दिखाता हूं आपको। ये दो पैकेट है मेरे पास, ये ब्रू का है और ये nescafe का पैकेट है। ये दोनों ही पैकेट दो रुपए के मिलते हैं मार्केट में। लेकिन क्या आपने कभी सोचा इन दोनों में अंतर क्या है? इन दोनों में खासा अंतर है, स्पेशली इनके इंग्रेडिएंट्स में। कभी आपने पलट के पढ़ा कि इस पे क्या लिखा हुआ है, इसमें कितने परसेंट कॉफी है और इसमें कितने परसेंट कॉफी है? तो कई बार हम सोचते हैं ब्रू एक इंडियन कंपनी है, इस वजह से ये हमें ज्यादा कॉफी कम दाम में दे रही है, और ये nescafe फॉरेन की कंपनी है तो ये कम क्वांटिटी दे रही है। तो जब हम बाजार में जाते हैं तो हम ब्रू का जब पैकेट देखते हैं, पैकेट भी दिखने में बड़ा है साइज में और ये पैकेट भी छोटा सा है, तो हमें लगता है दोनों ही दो रुपए के हैं तो ये वाला खरीद लेता हूं, इसमें ज्यादा कॉफी है। तो यही समझाने वाला हूं। अब देखिए, इसको पलट के जब देखेंगे तो आप ये देखेंगे कि इसमें 70% कॉफी है और 30% chicory है। chicory एक प्लांट के रूट्स है जो कॉफी के रिजेम्बलेंस करते हैं और उनको रोस्ट करके ग्राइंड करके कॉफी के साथ मिला दिया जाता है। आयुर्वेदा में chicory के कुछ हेल्थ बेनिफिट्स हैं, लेकिन कॉफी के साथ मिलाने का कोई मतलब नहीं बनता। सिर्फ उस क्वांटिटी को बढ़ाने के लिए chicory मिलाई जाती है और कंपनीज ये काम करती हैं। उससे क्या होता है, वेट बढ़ गया इस पैकेट का। अब इसमें कितने ग्राम कॉफी है और इसमें कितने ग्राम कॉफी है, दोनों में डबल का फर्क है, 100% क्वांटिटी का फर्क है। अगर इसमें 0.7 ग्राम है तो इसमें 1.5 ग्राम है, डबल का अंतर है। तो हुआ क्या, 70% कॉफी, 30% chicory. और यहां nescafe के पीछे आप पढ़ेंगे तो आप देखेंगे 100% कॉफी, ये 100% कॉफी दे रहा है और इसलिए क्वांटिटी कम है। तो अब ये आप अच्छे से समझ जाएंगे। अब ये देखिए, मैं दिखा देता हूं आपको, 1.2 ग्राम्स है इस पैकेट में, और इस पैकेट में देखते हैं कितना है, इस पैकेट में हमें मिलेगा तकरीबन दो ग्राम के करीब। तो ज़्यादा कॉफ़ी मिला, पैकेट भी बड़ा दिखा, तो हमें लगा यही सही है। लेकिन 100% कॉफ़ी अगर आपको टेस्ट करना है तो nescafe बेटर है और इसी को आप पी के मज़ा उठा सकते हैं। So I hope this video was educational and important for you. और आज आप समझ गए कंपैरिजन क्या है bru और nescafe में। और next time when you go out with your friends और when you go out to the market to buy a coffee, you will think about reading the back label of the ingredients, कि बैक लेबल पे कौन से इंग्रेडिएंट्स मेंशन है किस प्रोडक्ट के। That plays a very important role in knowing the quality of the ingredients. So I hope you like this video. Share it with your friends and family. See you next time in a new video. Thank you.